मित्रों, अरंडी हमारे आपके परिवेश में उगने वाला एक ऐसा पौधा है जो बिना रोपे या बिना बीज डाले प्राकृतिक तौर से उगता है, फलता फूलता है और समय आने पर स्वयं सूख करके नष्ट हो जाता है। यह अरंडी का पौधा हमारे लिए कितना उपयोगी है, इसका औषधि उपयोग हम और आप क्या कर सकते हैं, ये हम लोगों को बहुत कुछ इसके बारे में जानकारी नहीं है। ये देखिए, यह है अरंडी का फल, इससे निकलता है बीज और बीज से तेल निकाला जाता है जो विभिन्न प्रकार के रोगों में बहुत काम आता है। लेकिन आज मैं चर्चा करूंगा इसके पत्ते के बारे में कि अरंडी के पत्ते के औषधि गुण क्या-क्या हैं। उसके पहले आपसे एक निवेदन, अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में जाकर के ये बताइए कि हमारा ये कार्यक्रम कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं ये कार्यक्रम। अरंडी के पत्ते सेहत के लिए बहुत ही लाभकारी हैं। इसके तेल के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, लेकिन इसके पत्ते भी काफ़ी लाभकारी गुण होते हैं। वैसे तो अरंडी का तेल आपको कहीं भी मिल जाएगा, लेकिन अरंडी का पत्ता मिलना थोड़ा सा असंभव होता है। देखिए, अरंडी का ये मैं पेड़ आपको दिखा रहा हूँ। अरंडी का ये पेड़ है जो प्राकृतिक रूप से उगता है और फलता फूलता है। ये पत्ते हैं अरंडी के, ये पत्ते हैं और इन पत्तों में समझिए कि वो शक्ति होती है जो तमाम बीमारियों से हमारी रक्षा करते हैं। अब यह है कि इसका उपयोग कैसे किया जाए, कैसे इसे अपनाया जाए और कैसे आरोग्यता को प्राप्त किया जाए। पेट की बीमारी में ये अरंडी का पौधा या अरंडी का ये पत्ता संजीवनी का कार्य करता है। ये बहुत ही लाभकारी, ये पत्ता जिसे आप लोग देख रहे हैं, ये बहुत ही लाभकारी है पेट के लिए। पेट एक ऐसी चीज है कि अगर आपका पेट ठीक नहीं है, पेट में किसी तरह की दिक्कत है, परेशानी है, तो आपकी पूरी जीवन शैली उससे प्रभावित होती है। और अगर ये पेट का स्वास्थ्य अच्छा है तो आप प्रसन्न चित्त मुद्रा में दिखाई देंगे। ये पे, खराब पेट को, जो पेट की खराबी है, उसको दूर करने में इसका अरंडी के पत्ते का बहुत बड़ा योगदान होता है।
घुटने तथा जोड़ों के दर्द में अगर अरंडी के पत्ते पर तेल लगा करके और उसे गर्म करके बांधा जाए तो घुटने का दर्द या आर्थराइटिस में ये बहुत फ़ायदा करता है। ये देखिए, ये है अरंडी का पौधा। मेरे ख्याल से इसको देखने के बाद से अब आप लोगों को पहचानने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अनिद्रा की स्थिति में यह अरंडी का पौधा बहुत ही लाभकारी साबित होता है। ऐसा कीजिए कि एक कटोरी में तेल रख करके और उसमें अरंडी का पत्ता डाल करके तेल को गर्म कर दीजिए। जब तेल गर्म हो जाए तो थोड़ी देर के बाद से उस तेल को नीचे उतार लीजिए, अरंडी का पत्ता निकाल करके बाहर कर दीजिए और उस तेल में जिसमें अरंडी के पत्ते का असर है उसे अगर आप सिर पर रखें तो सिर को ये तरावट भी देगा और सिर दर्द से मुक्ति भी देगा और साथ ही अनिद्रा की समस्या आपकी जो है वो दूर हो जाएगी, बहुत अच्छी नींद आपको आएगी। चोट और दर्द वाले स्थान पर अरंडी के पत्ते पर तेल लगा करके अगर बांधा जाए तो चोट और दर्द भी काफ़ी इसमें राहत मिलती है और काफ़ी आराम मिलता है। मित्रों, अगर कब्ज की शिकायत है, किसी व्यक्ति को कब्ज की शिकायत है तो उस कब्ज की स्थिति में अगर अरंडी के पत्ते को पीस करके और उसका चूर्ण बना लिया जाए और उस चूर्ण को सुबह खाली पेट दो चम्मच पानी के साथ अगर सेवन किया जाए तो पुराना से पुराना कब्ज भी दूर हो जाता है। पीलिया में अरंडी के पत्ते का रस अगर दो चम्मच रोज़ सेवन किया जाए तो इसका बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है।
मित्रों तो ये रही जानकारी अरंडी के पत्तों के बारे में। हम आपके लिए इन्हीं पेड़ पौधों से संबंधित जानकारी लेकर के आपके पास आते हैं और इनके औषधीय उपयोग के बारे में आपको जानकारी देते हैं ताकि इसका उपयोग करके आप स्वस्थ रहें। हमारा ये कार्यक्रम कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। हम फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।